बदलते खांदान की तरह परोज भी बदलता है इस तस्वीर में देखिए परोजी किस तरह उर्सत के आउकात में एक जगा बैट कर बातचीत करते हैं परोजी हमारे खुशियों और दुख दर्द में शरीक होते हैं एक दूसरे की मदद करते हैं खांदान के अलावा अपने परोजीयों से हमारा रोजाना तालुक होता है हम एक ही माहूल में रहते हैं हमें माहूल का कच्रा, तहफुश, पानी, बिजली जैसे मसाइल हल करने के लिए एक दूसरे की मदद की जरूरत होती है जरूरत के वक्त हमारे रिष्टेदार हमारी मदद को आने तक परोजी ही हमारी मदद को आते है अगर हम परोजीयों से लड़ाई जगड़ा करते रहेंगे तो हमारा भी सुकून खराब हो जाएगा और हमारी इस्तिमाई जिन्दगी में भी सुकून नहीं रहेगा लेकिन अगर हम पडोसियों के साथ अच्छे दोस्ताना तालुकाद बना कर रखेंगे तो हमारे पडोसी हर वक्त हमारी मदद के लिए तैयार होंगे हर कोई मिल जुल कर रहेगा तो हर किसी की इस्तिमाई जिन्दगी खुशगवार होगी तो प्यारे बच्चों हमें अपने पडोसियों से हमेशा महत्बत से पेश आना चाहिए उनकी मदद करनी चाहिए एक दुसरे की मदद करने की वज़ा से पडोसियों के साथ हमारे तालुकाद मुखलिसाना हो जाते हैं पुर्खुलूस और दोस्ताना तालुक की वजा से इस्तिमाई जिन्दगी खुशगवार हो जाती है